हाइ फ्रेंड्स आज मैं आपको एक बहुत informative information दे रही हूँ किसी भी company में, hospital में या फिर malls में, X, Y, Z, किसी भी company, किसी भी hospital या किसी field में आप काम करते हो तो उसी के उपर मैं आपको information दे रही हूँ ये information आपको घर में रहते हुए भी safety के जो नियम है वो आपको use में आएंगे मैं आज आपको बता रही हूँ अर्थ क्यूब के बारे में भुकम्प जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अगर आप किसी कंपनी में कारियरत है और भुकम्प आ जाए तो आप क्या करेंगे अगर आपको information है तो आप अपना बचाव कर लोगे अगर आपको इसके बारे में कोई knowledge नहीं है information नहीं है या आपको किसी भी type की training नहीं दी गई है तो आप अपना बचाव नहीं कर पाओगे तो ऐसे में आपका बचाव कोन करेगी security security आपकी company में इसलिए तैनात की जाती है इसलिए hire की जाती है ताकि आपकी वो जानमाल की रक्षा कर सके तो ऐसे में आपकी help करेगी security अब अर्थक्योग के बारे में हर company में poster लगे हुए है guidelines दी हुई है उसके बावजूद भी अगर कोई इंसान अपने आपको नहीं बचा पाता तो ऐसे अफसर पे security ही काम करती है security जो होती है वो अपनी team बना बना के employees को एक meeting के दुआरा एक seminar के दुआरा time time पे suggest करती रहती है कि हमें अर्थक्योग से कैसे बचना है माल लेजिए आप किसी company में कारेरत है या आप घर में ही रहते है और अर्थक्योग भुकंप आ जाए तो आप क्या करोगे उससे बचने के लिए तो मैं बताती हूँ आप उससे बचने के लिए क्या करोगे आप जिस भी floor पे आपकी duty है तो वो floor की information आपको अच्छी तरह से रहती है तो उस information में आप एकदम भुकंप होता है वो एकदम से आता है अचानक उसमें ना तो हम भाग सकते हैं हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं वो एकदम से ऐसा जटका आता है कि सब कुछ तहस-नेस कर जाता है या तो वो slow आता है धीरे से होके निकल जाएगा या भुकम इतनी जोर से आता है कि तभाई ही मचा जाएगा पूरी बिल्डिंग की बिल्डिंग ही गिरा जाता है बहुत ही तहसनेहस कर जाता है तो अगर आपके पास knowledge है information है कि भुकम से कैसे बजा जा सकता है तो आप अपनी safety खुद कर सकते हो और आपने आस पास भी guidelines दे सक आप अगर भुकम पाता है तो आप बिल्कुल भी जहां पर काम कर रहे हो वहां पर खड़े ना हो जहां पर pillar हो आप वहां पर चले जाईए और pillar के पास खड़े रहे क्योंकि pillar बहुत होते हैं उनके अंदर सिमट और सरिया ठोस्ट चीज होती है जिससे की building गिरने का खत्रा कम हो जाता है और आपको बहुती सिक्योर फील होता है आप जब भुकम पाए तो गलती से भी पैनिक न हो बलकि अपने बुद्धी का यूज करे और आप पिलर के पास खड़े हो जाए जब भुकम पाता है तो आप कभी भी स्टेर केस शीडियों का यूज कभी ना करे क्योंकि शीडिया बहुती कमजोर होती है आप कभी देखना सिर्फ शीडियों पर सिर्फ इटे इटे लगी रहती है निच्चे कोई सपोर्ट नहीं होता खोकला होता है तो इसलिए कभी भी स्टेर केस का यूज ना करे क्योंकि शीडिया बहुती कमजोर होती है और जब लिफ्ट एक इलेक्ट्रोनिक होती है अगर लिफ्ट का आप यूज करोगे जल्दी फ्लोर के ग्राउंड पे जाने के लिए तो लिफ्ट इलेक्ट्रोनिक होने के साथ-शाथ बंद भी हो सकती है ना तो फिर वो उपर जाएगी ना यह नीचे जाएगी आप उसमें फसके रह जाओगे और आप भोती पैनिक हो जाओगे इसलिए अगर कभी भी भुकम पाता है तो आपके पास अगर नियरिष्ट में कोई भी मजबूत टेवल है मेज है तो आप उसके नीचे बैठ जाए अराम से ताकि अगर छट गिरने भी लगे तो आपका किसी तरह से बचा हो जाए और आप बिल्कुल भी पैनिक नहों अपने आपको पूरी तरह से बचाने के लिए जो मैंने बताए है तरीके उसी का यूज़ करें और फ्लोर पे कहीं भी इधर उधर ना भागे अगर आपको भुकम के बारे में information है और आपके साथ काम करने वाले को information नहीं है तो आप अपनी safety करते हुए दूसरे employees को भी guidelines दे सकते हो ताकि उसकी भी जान बची रहे अगर आपको मेरी information अच्छे लगे तो please like, share और subscribe करना मत भूलना इसके साथ साथ आप comment भी करते रहना Bye Bye Friends